अनार का फल हमारी सेहत के लिए कितना फायदेमंद होता है, यह तो आपने अपने घर के बड़ों से सुना ही होगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि किन किन स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं में विशेष रूप से अनार का सेवन करना चाहिए? और अनार का फल ही नहीं, बल्कि इसके फलों के छिलके का इस्तेमाल भी बहुत से रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसलिए इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा अनार के फायदे ayurveda के अनुसार। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका FIT WORLD HEALTH CARE में। अनार को अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग नामों से जाना जाता है और इसका मीठा फल त्रिदोष नाशक होता है। अनार का वृक्ष छोटा तथा झाड़ीदार होता है। ayurveda में औषधि के रूप में इसके फल, फल का छिलका और जड़ की छाल का उपयोग किया जाता है। अनार के फलों का छिलका काफी मोटा होता है, जिसके अंदर सफेदी युक्त लाल अथवा गुलाबी रंग के अनगिनत दाने होते हैं। इन्हीं को सुखाकर अनार दाने के नाम से बेचा जाता है। नियमित रूप से अगर अनार के फल का सेवन किया जाए तो यह मानसिक दौर्बल्य, नसों से संबंधित रोग, हृदय रोग, रक्त विकार, रक्त की कमी, खांसी, मूत्र रोग और शुक्र दौर्बल्य की समस्या में काफी लाभ पहुंचाता है। और बहुत ज्यादा शारीरिक कमजोरी की स्थिति में अनार के फलों के जूस का सेवन भी लाभदायक होता है। लेकिन इस चीज का ध्यान रखें कि पैक्ड फ्रूट जूस का सेवन ना करें, क्योंकि यह जो पैकेट बंद जूस आती हैं इनमें बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं जो कि हमारी सेहत के लिए हानिकारक होते हैं। अनार के फल का जो छिलका होता है इसका काढ़ा बनाकर बहुत से रोगों में इस्तेमाल किया जाता है। अगर अनार के 5 ग्राम छिलके का 200 एम एल पानी में काढ़ा बनाकर दिन में 2 बार सेवन किया जाए तो डायरिया की समस्या में बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। और इस काढ़े से कुल्ला करने से मुंह के रोग तथा गरारे करने से गले के रोगों में भी फायदा मिलता है। शरीर पर घाव हो जाने की स्थिति में अनार के फलों के छिलके के काढ़े को ठंडा करके इससे घाव को धोया जाता है, जिससे घाव को सही होने में काफी मदद मिलती है। 40 ग्राम अनार के वृक्ष की जड़ की छाल को 400 एम एल पानी में आधा रहने तक पकाएं। फिर आप इसका सेवन 10 एम एल यानी 2 टीस्पून की मात्रा में कर सकते हैं, खाली पेट आधे आधे घंटे के गैप में दिन में 4 बार। इसके सेवन से पेट के कीड़े, विशेष रूप से टैप वॉर्म्स की समस्या का नाश हो जाता है। इस काढ़े के सेवन के अगले दिन एरंडी के तेल का सेवन करना चाहिए, 1 से 2 टीस्पून की मात्रा में ताजे पानी के साथ। अनार के वृक्ष की जड़ की छाल पंसारी की दुकान पर मिल जाती है, आप वहां से खरीद कर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा ऑनलाइन भी अनार के सूखे हुए बीज, बीजों का तेल, बीजों का चूर्ण, फलों का छिलका और इसके सूखे हुए फूल बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपका कोई सवाल है तो आप निश्चिंत होकर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।